साथियों, गांदी जी कहते थे कि ग्राम स्वराज का वास्तविक अर्थ आत्म बल से परिपूर्ण होना है। आत्म बल इसलिए मेरा निरंतर प्रयास रहा है कि ग्राम स्वराज की ये सोच सिद्धियों की तरफ आगे बढ़े। गुजरात में अपने लंबे सेवा काल के दोरान मुझे ग्राम स्वराज की वीजन को जमीन पर उतारने का आउसर मिला है। निर्मल गाउं के संकल्प के साथ खुले में सोच से मुक्ति जलमंदिर अभियान के माध्यम से गाउं की पुरानी बावडियों को पुनरजिवित करना। जोतिर ग्राम योजना के तरहत गाउं में 24 गंटे बिजली पहुचाना। तीर्थ ग्राम योजना के तहत गाउं में दंगे फिसात के बदले में सवहार्थ को प्रोच्छान देना। इग्राम और ब्राडबेंड से सभी ग्राम पंचायतों की कनेक्टिविटी ऐसे अनेक प्रयासों से गाउं और गाउं की व्यवस्ताओं को राज्य के विकास का मुख्य आधार बनाया गया। बीते दो दस्टकों में गुजराप को ऐसी योजनाओं के लिए विशेसकर पानी के ख्षेतर में बहतरीन काम करने के लिए राष्ट्रिय भी और अंतर राष्ट्रिय समस्थानों से भी अनेकों एवर्ड भी मिले हैं। साथियों, 2014 में जब देश ने मुझे ये नया दाईत्व दिया, तो मुझे गुजरात में ग्राम स्वराज के अनुभवों का राष्ट्रिय सर पर विस्तार करने का आउसर मिला। ग्राम स्वराज का मतलब सिर्फ पंचायतों में चुनाव कराना, पंच सर पर चुनना इतना ही नहीं होता है। ग्राम स्वराज का असली लाब तभी मिलेगा जब गाउं में रहने वालों की गाउं के विकास कारियों से जुड़ी प्लानिंग और मेनेजमेंट तक में सक्रिय सहभागिता हो। इसी लक्ष के साथ सरकार द्वारा विशेश कर जल और स्वच्षता के लिए सवा दो लाग करोड रुपिय से जादा की राची सीधे ग्राम पंचायतों को दी गई है। आज एक तरफ जहां ग्राम पंचायतों को जाता से ज़्यादा अधिकार दिये जा रहे हैं, दूसरी तरफ पार दर्सिता का भी पूरा ध्यान रखा जा रहा है। ग्राम स्वराज को लेकर केंदर सरकार की प्रतिवद्रता का एक बड़ा प्रमान जल जीवन मिशन और पानी समितिया भी है।